जैसे ही हम अपने एटीट्यूड को चेंज करते हैं, सोच को बदलते हैं, हमारी सफलता शुरू हो जाती है। गुरु भगवान के शुक्राने हैं। हम एक घटना, एक एक दृष्टांत जो सत्य घटना है उससे शुरू करते हैं। थोड़ी लंबी कहानी है लेकिन पर्पसफुल है और सीखने के लिए बहुत कुछ है। भारत में हिमालय पर एक बड़ा सा आश्रम है, आज भी है। वहाँ लगभग 500 ब्रह्मचारी उस समय रहते थे, जबकि ये घटना की बात है। अब तो ब्रह्मचारी लोग कम हो गए हैं हर जगह, अब तो सब लोग पैसा कमाने में लग गए हैं, पर जिस समय की घटना है उस समय 500 ब्रह्मचारी वहाँ रहते थे। वे सभी अपने गुरुजी के मार्गदर्शन में चल रहे थे, अभ्यास में लगे थे। मेन थीम जो है हिमालय पर आश्रमों का जो थीम है मेन, और भी थीम है, भगवान को पाना है, भक्ति करना है, नाम जप करना है, ध्यान करना है, कई थीम है। मेन थीम होता है उसमें अपने स्वरूप को जानना कि मैं कौन हूँ। इसके खोजना करने के लिए लोग हिमालय के उन आश्रमों में जाके रहते हैं, एकांत में रहते हैं, ध्यान करते हैं, शास्त्रों को पढ़ते हैं जिनमें मैं कौन हूँ की व्याख्या दी गई है कि तुम कौन हो, ये बताया गया है। हम अपने को शरीर मानते हैं, वो कहते हैं तुम शरीर नहीं हो, तुम आत्मा हो, निराकार चेतन तत्व का अंश हो। अब जाने कैसे, इसमें टिके कैसे, सुन तो लिया, अभी तो हम अपने को शरीर ही मान रहे हैं, भले हमने सुन लिया लेकिन मान तो हम शरीर ही रहे हैं अपने को। टिकने के लिए सारे अभ्यास हैं जो बहुत लंबे हैं। तो ये सब अब ब्रह्मचारी लोग अभ्यास कर रहे थे। एक दिन एक लड़का उस आश्रम में आया, गुरुजी के पास पहुंचा। गुरुजी नए लोगों को गुरुजी आने देते हैं और जब वो एक बार शिष्यत्व तो स्वीकार कर लेते हैं, वहाँ का शिष्य हो जाते हैं, तो फिर गुरुजी की आज्ञा अनुसार ही उनसे मिला जा सकता है, वरना नहीं। क्योंकि ऐसे गुरुजी रोज रोज 500 लोगों से मिलेंगे तो कहाँ उनका क्या होगा। तो शुरू में मिलते हैं, कोई भी आता है तो मिलते हैं, क्या बात है, कारण, क्वेश्चंस जो भी। तो लड़के ने कहा, गुरुजी मैं स्वयं को जानना चाहता हूँ, सत्य की खोज कर रहा हूँ, मैं जानना चाहता हूँ कि सत्य क्या है। मैंने सुना है दुनिया झूठी है, मिथ्या है, माया जाल है, नाटक है, पिक्चर की तरह है, यहाँ सच कुछ नहीं है, सब कुछ परिवर्तनशील है, तो सत्य क्या है मैं ये जानना चाहता हूँ। गुरुजी ने उसकी ओर देखा और कहा कि यदि तुम सत्य को जानना चाहते हो तो ऐसा मान लो कि पूरा जीवन तुम्हें दांव पर लगाना होगा। हो सकता है कि जीवन के अंत में जाके तुम जान पाओ।
तो तुम्हें ये ना लगे कि मैंने अपना पूरा जीवन लगा दिया, मैं कुछ और तो कर ही नहीं पाया। ये सोच लो। और इस बात की भी कोई गारंटी नहीं है कि जीवन काल के अंत तक तुम्हें पता चल भी जाए। कुछ लोग होते हैं जो रह जाते हैं, सत्य तक नहीं पहुंच पाते। सुन सब लेते हैं, बोल भी लेते हैं, लेकिन अंदर में उनके निश्चय नहीं होता। अंदर में ढीले ढाले रहते हैं, अपने को शरीर ही मानते रहते हैं। उनका ध्यान द्रव्य पदार्थों की तरफ, अपने मन की इच्छाओं की तरफ रहता है। मन इच्छाएं उनकी पीछा नहीं छोड़ती। तो देख लो, क्या तुम तैयार हो पूरा जीवन लगाने को? शिष्य कहता है, गुरुजी मुझे, मैं यहाँ पीछे मुड़ने के लिए नहीं आया हूँ, मैं यहाँ आया हूँ दूर तक जाने के लिए, मैं रुकने के लिए नहीं आया, मैं इसके लिए तैयार हूँ। गुरुजी ने कहा कि यदि ऐसा है तो एक काम करो, इस आश्रम में 500 ब्रह्मचारी हैं, मैं तुम्हें एक काम देता हूँ, उस काम को तुम्हें करना है और आज से लेकर जब तक करना है, जब तक कि मैं तुमसे मिलने ना आऊँ और कहूँ नहीं कि अब इस काम को रहने दो, अब दूसरा काम तुम्हें दिया जाता है, तब तक तुम्हें यही काम करना है, एक ही काम करना है। और तुम मेरे पास मिलने नहीं आओगे, मैं आऊँगा जब मुझे लगेगा, तुम्हारे हालचाल मैं मालूम करता रहूँगा, इसलिए चिंता मत करना। तुम्हारी संभाल ऐसे होगी, टाइम पर भोजन मिलेगा, पानी मिलेगा, और तुम्हें कुछ करना है वहाँ जो भी कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि वहीं बंधन हो गया तुम्हारा, कर सकते हो, पर कार्य जो तुम्हें दिया जाएगा वो तुम्हें लगातार करना है। परसिस्टेंस, लगातार लगे रहना। सक्सेस के पीछे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है परसिस्टेंस, लगातार लगे रहना। जो लोग संसार में भगवान को नहीं मानते कह सकते हैं, वो लोग न तो भाग्य को मानते हैं न भगवान को मानते हैं, वो मेहनत को सब कुछ मानते हैं। Sustain dedication for a long period of time, लगातार लगे रहने को वो सब कुछ मानते हैं। तो तुमको मैं एक काम देता हूँ और वो है धान कूटने का। धान कूटकर चावल अलग हो जाता है और उसका जो घास होती है, प्याल बोलते हैं उसको, वो अलग हो जाती है। उसको अनेक कामों में ले लिया जाता है और चावल को अलग निकाल करके वो पकने के लिए अगले दिन के लिए किचन में चला जाता है। तो यहाँ अभी जो कोई काम करता था मैं उसको वहाँ से हटाता हूँ, अब तुमको ये काम करना है, उसको आगे कहीं भेजता हूँ। सुबह से शाम तक बस तुम्हें एक ही काम है, धान कूटने का, उसके अलावा तुम्हारा और कोई काम नहीं है। वो बात अलग है तुम खाने के लिए जाओगे, पानी पियोगे, ये करोगे, वो तो पर, पर काम तुम्हारे लिए यहाँ और कोई नहीं है। ये मैं लिख दूंगा बाहर बोर्ड पर, तो कोई तुम्हें डिस्टर्ब भी नहीं करेगा, कोई कुछ नहीं बोलेगा, ठीक है। जब थक जाओ तो सो जाया करना और सुबह उठकर फिर धान कूटने लग जाया करना। तुम्हें कुछ सोचना भी नहीं है, अपने मन को एक ही काम में लगा देना, डुबो देना, बस यही मेरा काम है और मेरा कोई काम नहीं है। हो सकता है मन में विचार आए पुराने, आए तो आए, तुम उनकी तरफ ध्यान मत देना, तुम्हारा यही काम है धान कूटना, और यही तुम करते रहना, कुछ मत सोचना अपनी तरफ से, ठीक है? क्योंकि तुम्हें एक ही रास्ता मैंने बता दिया, उस पर तुम्हें चलते रहना है। उस लड़के ने गुरुजी के आदेश का पालन करते हुए धान कूटना आरंभ कर दिया, लग गया वो काम पर। 500 ब्रह्मचारी थे, चावल बहुत चाहिए होता था, समय पर भोजन के लिए धान के वो चावल की आवश्यकता पड़ती थी, इसलिए वो सुबह जल्दी उठ जाता और देर रात तक धान कूटता। जब वो थक जाता तो उसी कमरे में सो जाता, जैसे जगह मिल जाती, अपना कुछ बिछा करके, टाट बोरी वोरी टाइप से बिछा करके, और इतना थक गया होता था कि वहीं उसको नींद आ जाती और जब सुबह आँख खुलती तो तैयार वैयार होकर अपना और फिर से धान कूटने लग जाता। किसी से बात नहीं करता था और कोई उसके पास नहीं आता था, क्योंकि गुरुजी की आज्ञा थी, उसका एक ही काम है। आश्रमों में अधिकतर वही ब्रह्मचारी रह पाते हैं जो गुरुजी की आज्ञा में चलते हैं। बाकी अपने मन मन कुछ भी हो, सबके अपना मन होता है, वो अपनी बातें उनकी जो हैं जो भी होती हैं सब कुछ होता है, पर आज्ञा जो पास हो गई गुरुजी की वो तो वही चलेगी। बाकी जो भी करें वो अपने एक्स्ट्रा टाइम में, इधर उधर टाइम में बातें करें, गॉसिप करें, निंदा चुगली करें, राग द्वेष करें, वो जो भी करते रहें, गुरुजी से कोई उसका वो वहाँ तक बात पहुँचती नहीं है, वो अपने अपने लेवल पे करते रहते हैं, काम करते रहते हैं। और जब साधना की बारी आती है तो फिर उनको साधना करनी होती है, फिर वो ध्यान इधर उधर कहीं नहीं कर सकते। समय होता है हर चीज़ का, जिस क्लास में बच्चे होते हैं तो पढ़ना होता है, तो किसी से बात नहीं करता था, उसके पास कोई नहीं आता जाता था। कुछ महीनों तक धान कूटते हुए उसके मन में अब क्या हुआ, समय होता है, हालात बदलते हैं, पुराने विचार उसके मन में आना शुरू हो गए। अब यहाँ देखने वाली बात यह है कि विचार तो मन में आ रहे हैं, लेकिन क्योंकि एक काम मिला हुआ है और उस काम को करने में वो लगा हुआ है और मन में विचार आ रहे हैं, तो विचारों को कोई विषय नहीं मिलता, कुछ स्थान नहीं मिलता जिनको विचारों को पूरा कर सके। कोई मन में इच्छा आई तो उसको पूरा करने के लिए कुछ नहीं है, कोई मन में कामना आई तो उसको पूरा करने के लिए कुछ नहीं है, कोई मन में विषय भोग की लालसा आई कुछ खाने की, आज तो पहले मैंने एक बार मटर पनीर खाया था, अब तो अब वहाँ है ही नहीं मटर पनीर, वहाँ तो जो भोजन बनता है सादा वही मिलेगा। दो टाइम का भोजन होता है इन आश्रमों में, सुबह और शाम का, तो उसमें जो भी मिलता है, जो भी बनता है, चावल बनते हैं तो चावल और उसके साथ एक रसे की सब्जी जिससे चावल खाए जा सके। रसे की सब्जी में जो पहाड़ों पे पैदा होता है वही सब्जी होती है। घूम फिर कर तीसरे चौथे तीसरे दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन वही सब्जी सेम रिपीट होती रहती है। तीन चार तरह की सब्जी पहाड़ों पे मिलती है बस। धीरे धीरे उसके मन में जो विचार आ रहे थे, क्योंकि उनको स्थान नहीं मिल रहा था, कोई विषय नहीं मिल रहा था, आगे बढ़ने का कुछ स्थान नहीं मिल रहा था, तो विचार उसके शांत होने लगे।
हमको हमको विचार क्यों आते रहते हैं बराबर? क्योंकि हमको विचारों को पूरा करने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं और वहाँ आश्रम में कोई ऑप्शन नहीं होता है। कुछ सालों तक यही क्रम चलता रहा, उसके मानसिक विचार खत्म हो गए, बस काम करता सुबह से रात तक, एक ही काम था। और ऐसी हालत हुई कि वो अपना नाम तक भूल गया, जिस नाम से वो यहाँ आया था, क्योंकि वो आ गया था लगभग सत्रह साल की उम्र में, और अब उसको कई साल बीत गए थे और वो अपना नाम भी भूल गया था। लोग उसको धान कूटने वाला कहते, कभी उधर से कोई निकलता जो चावल लेने आता वो कहता हाँ भाई धान कूटने वाले कैसे हो, ठीक हूँ, बस बात ख़त्म। वो चावल ले जाता था अगले दिन और उसको धान जो है बराबर वहाँ बैलगाड़ियों में आता रहता था, वहाँ पे लोडिंग अनलोडिंग चलती रहती थी। एक दिन गुरुजी ने घोषणा करी, जब काफ़ी साल बीत गए, गुरुजी काफ़ी बुजुर्ग हो गए थे, लगता है अब मेरा अंतिम समय आ रहा है, पता नहीं कब आ जाए, टाइम भी लग सकता है थोड़ा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि अभी से अपना एक उत्तराधिकारी घोषित कर दूँ। जब भी मेरा शरीर शांत हो तो वो उत्तराधिकारी मेरी गद्दी पर बैठेगा। मेरा कोई भी शिष्य जिसे लगता हो कि जिसे आत्म साक्षात्कार हो गया है, जिसने अपने स्वरूप को जान लिया है, जिसने अंदर तक पक्का कर लिया है कि वो कौन है और उसको समझ गया है, और अगर मैं उसका परीक्षा लूं तो उसके अंदर बिल्कुल शरीर भाव ना हो, वो आत्मा में टिका हुआ हो, फेल ना हो जाए, ऐसा कोई हो तो मेरे कमरे के बाहर ये बोर्ड लगा है, चौक रखी है, इस पर आकर कुछ पंक्तियां लिख जाए तो मैं अगले दिन विचार करूंगा, अगर उसने बिल्कुल सही लिखा होगा ज्ञान तो मैं उसको उत्तराधिकारी घोषित कर दूंगा। पूरा दिन निकल गया, शिष्य लोग विचार करते रहे, क्योंकि रात तक का समय था उनके पास, अगले दिन गुरुजी देखेंगे पढ़ेंगे। कई शिष्यों ने सोचा कि हम लिखते हैं, लेकिन फिर बात ध्यान आई कि गुरुजी जब इम्तहान लेंगे तो क्या होगा, उससे वो वहाँ नहीं लिख पाए। एक थोड़ा दबंग टाइप का था, उसको पूरा विश्वास था कि जो मैं लिखूंगा गुरुजी जरूर पसंद करेंगे, और चालाकी मैं ये कर सकता हूँ कि मैं अपना नाम ही ना लिखूं। अगर गुरुजी ने अप्रूव कर दिया तो पूछेंगे कौन है, और अगर डिसअप्रूव किया, पसंद नहीं किया, तो फिर उन्हें पता ही नहीं कौन है। कोई पूछे, वो पूछेंगे, किसी को पता ही नहीं किसने लिखा है। तो रात में चुपचाप वो ये पंक्तियाँ जो अपने को समझता था कि मैंने बहुत बहुत सारे ग्रंथ पढ़े हैं, बहुत ज्ञान है मुझे, मुझे उत्तराधिकारी बना दिया जाना चाहिए, तो वहाँ एक जाकर वो अपनी कुछ लाइनें लिख आया। लाइनें इस प्रकार थी: मन एक दर्पण की तरह है जिस पर विचारों और इच्छाओं के धूल जमा हो जाती है।
इस धूल को मिटाने के लिए, साफ करने के लिए ध्यान करना चाहिए। जिसकी धूल हट जाती है और मन का दर्पण साफ हो जाता है, वो मोक्ष प्राप्त करने के योग्य हो जाता है। सुनने में लाइनें बिल्कुल सही हैं। अगले दिन सुबह गुरुजी उठे, उन्होंने पंक्तियों को देखा, उन्हें पसंद नहीं आया। बोले नहीं, ये पूर्ण ज्ञान नहीं है, ये अभी साधना है। ये जो लिखा गया है ये अभी साधना है, पूर्ण ज्ञान नहीं है। मैं जिसको उत्तराधिकारी बनाना चाहूँगा उसको तो पूर्ण ज्ञान हो जाना चाहिए, वो तो इस पर खरा उतर जाना चाहिए, उसका तो मन जो ये लिख रहा है उस प्रकार से साफ हो जाना चाहिए। उसने वो नहीं लिखा, उसने तो अभी योग्यता की बात करी है कि वो योग्य हो जाता है मोक्ष प्राप्ति के, अर्थात वो भी साधना कर रहा है। ऐसे नहीं चलेगा। कौन है ये, कौन, किसने लिखा है? उन्होंने आवाज लगाई। जिस इसने लिखा था वो चुप रहा, क्योंकि अब तो काम बना नहीं, रिजेक्ट हो गया। किताबी ज्ञान था, नाम अपना लिखा नहीं था। गुरुजी ने उन पंक्तियों को कहा, इनको मिटा दो, ये ठीक नहीं है। सभी अचंभित रह गए, आश्चर्य में रह गए, पंक्तियां तो सही लग रही हैं, आज दिन तक जो गुरुजी ने ज्ञान पढ़ाया है वही तो लिखा है इसमें। उसके शब्द अलग-अलग हैं, लिखने का स्टाइल अलग है, वो तो अपनी तरह से हर आदमी लिखता है बात को, लेकिन पंक्तियां ठीक लग रही हैं। अच्छा, तो इसका जवाब फिर इसका मतलब कुछ और होगा। गुरुजी के हिसाब से इसने सही नहीं लिखा, जिसने भी लिखा है। चलो अब हम और देखते हैं। तो गुरुजी ने कहा अब फिर मैं समय देता हूं, कोई और कोई आकर के लिखे यहाँ पर, रात में लिखे भले, अब कल देखूंगा। अब ये घटना पूरे आश्रम में चर्चा का विषय बन गई। इस विषय पर बात करते हुए दो शिष्य उस धान कूटने वाले शिष्य के पास से निकल रहे थे, कुछ सामान वहां से उठाना था, तो आपस में बातें कर रहे थे। उसने ये पंक्ति लिखी, अब इसमें क्या गलती हो सकती है, तुम बताओ। तो वो अपनी बात कहने लगा, ये अपनी बात कहने लगा, दोनों चर्चा करने लगे वहीं खड़े होकर। देखिए कैसे होता है, भगवान की क्या लीला होती है। धान कूटने वाला उनकी बातें सुनता रहा, वो धीरे से हंस पड़ा। दोनों शिष्यों ने उससे पूछा कि तुम क्यों हंसे भाई? उन दोनों की नज़रों में तो धान कूटने वाला था साधारण, उसको उसको हंसी आने का क्या मतलब है? बोले तुमने कुछ समझा क्या जो तुम हंसने लगे? तुमने कभी ध्यान नहीं किया, तुमने कभी कोई शास्त्र नहीं पढ़े, तुमको लोग मूर्ख समझते हैं, धान कूटना जानते हो, इस आश्रम में बड़े-बड़े विद्वान हैं और, और तुम एक विद्वान ने कोई बात लिखी है, हम उस पर चर्चा कर रहे हैं, तो तुम उस पर हंसने लगे। तो अजीब सी बात है भाई। अच्छा बताओ, तुम बताओ जवाब, कुछ कुछ तुम बोलो, हम भी बोल रहे हैं, आपस में डिस्कस कर रहे हैं, तुम कुछ बताओ।
तो उसने कहा, देखिए मैं इसलिए हंसा क्योंकि गुरुजी ने जो कहा कि ये पंक्तियाँ ठीक नहीं हैं, वो सही बात है। दोनों चौंक गए, हैं सही बात है, क्या तुम इससे बेहतर जानते हो? क्या तुमने ऐसा ज्ञान सुना है जिसको जिसको सुनकर गुरुजी खुश हो जाएं? धान कूटने वाला कहता है, नहीं मैं तो अनपढ़ हूँ और मैं ऐसा कोई ज्ञान नहीं जानता, लेकिन हाँ इन पंक्तियों में कुछ गलतियां हैं, उनको अगर मैं ठीक करके लिखवा दूं, मेरे को तो लिखना नहीं आता, अनपढ़ हूँ, अगर आप चलो मेरे साथ आज रात को ऐसा करते हैं, आप मैं जो बोलूँगा वो आप लिख देना वहाँ, कोई हमें देखे नहीं, और मैं भी अपना नाम नहीं लिखवाऊँगा क्योंकि मुझे आश्रम से निकाल दिया गया तो, तो आप लिख देना, देखते हैं क्या होता है। बोले ठीक है, तुम अगर उत्तर लिख सकते हो जो गुरुजी कह रहे हैं तो चलो रात को करते हैं इस काम को। रात के समय गुरुजी के कमरे के पास गए और बोर्ड पर चौक उठाकर बोले, अच्छा बताओ क्या लिखना है। तो शिष्य जो है पंक्ति जो, जो पंक्ति हैं लिखने लगा, जो धान कूटने वाला बोलता गया। अब उन्होंने सोचा गुरुजी इस पर भी गुस्सा करेंगे, देखना। उन्होंने क्या करा, पंक्तियां तो लिख दी, उसके नीचे साथ में लिख दिया धान कूटने वाला। अब वो तो बेचारा पढ़ना जानता नहीं था, उसे पता नहीं इन्होंने क्या और लिख दिया, वो तो लिख रहे थे बराबर, और वहां से ये लोग चल दिए। पंक्तियां ये थीं, मन तो एक भ्रम है, मन नाम की कोई चीज़ नहीं है। गुरुजी ने बताया है, कभी भी सुना होगा लोग बात करते हुए जैसे चलते ही हैं ज्ञान बोलते हुए, ना मैं मन हूँ, ना बुद्धि, ना इंद्रियां, ना चित्त, ना अहंकार, मैं आत्मा हूँ, मैं ये सब नहीं हूँ। राग द्वेष मुझ में नहीं है, काम वासनाएं मुझ में नहीं है, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार इत्यादि विकार मेरे में नहीं है, शब्द स्पर्श रूप रस गंध ये विषय मुझको टच नहीं कर सकते, छू नहीं सकते। मैं आत्मा हूँ, निर्लेप न्यारा निराकार चेतन तत्व, अनादि अनंत अजन्मा, ऐसे मैं इन सबसे विषयों से विकारों से अलग हूँ, निर्लेप न्यारा निराकार चेतन तत्व। लास्ट में लिखी एक लाइन, जब मैं मन ही नहीं तो धूल ठहरेगी कहाँ। अब सुबह हुई, गुरुजी ने पंक्तियों को देखा। सुबह सुबह जल्दी उठ जाया करते थे गुरुजी, तब तक कोई इधर आता नहीं था। वो अचंभित हो उठे और वो उठ करके वहाँ से सीधे धान कूटने वाले के पास गए। सबसे पहले तो उन्होंने एक काम करा, उसका नाम मिटा दिया धान कूटने वाला, कि अगर कोई आकर पढ़ता भी है तो कोई हर्ज नहीं है, सत्य लिखा है, पढ़े। धान कूटने वाला उन्होंने मिटा दिया और गए उसके पास। वो सो रहा था। गुरुजी ने जगाया और कहा, देखो ये मेरी छड़ी है और एक वस्त्र की जोड़ी मैं लाया हूँ जो मेरे हैं, मेरा उत्तराधिकारी इनको पहनेगा और इस छड़ी को वो अपने हाथ में रखेगा।
ये मैं तुम्हारे लिए लाया हूँ। आज से तुम मेरे उत्तराधिकारी हो। लेकिन अब मैं तुमसे दूसरी बात कहता हूँ, तुम इस आश्रम को छोड़कर कहीं दूर चले जाओ, क्योंकि इस आश्रम में बहुत सारे विद्वान हैं जो स्वयं को तुमसे श्रेष्ठ मानते हैं। वे तुम्हें मार देंगे, छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि इस बात को वो सहन नहीं कर पाएंगे कि एक साधारण धान कूटने वाला इस आश्रम का इंचार्ज बन जाए और वो लोग तुम्हारे अधीन हो जाएं जो कई साल से ज्ञान में लगे हैं और बड़े-बड़े विद्वान हैं। तुम्हें सही-सही ज्ञान हो गया है, जो मुझे है वही ज्ञान तुम्हें हो गया है। देखिए, अब बात यहाँ ये है कि जब हम किसी मेंटर के सानिध्य में होते हैं, अब यहाँ हमारे समझने की बात है, जो भी नौकरी कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, किसी भी बड़ी राह पर चल रहे हैं, सक्सेसफुल होना चाहते हैं, मेंटर का होना तो बहुत ज़रूरी है। जीवन में एक मेंटर तो होना चाहिए। मेंटर हमको ठीक-ठीक गाइड करते हैं, हमको आगे बढ़ाते हैं, आगे का रास्ता दिखाते हैं। कभी-कभी हमारे आगे अंधेरा छा जाता है, हमको समझ नहीं आता क्या करना चाहिए, तो वो हमको रास्ता बताते हैं। और अगर मेंटर नहीं है जीवन में, हमने किसी को रखा नहीं है ऊपर, अब यहाँ पर ये, ये विद्वान संत जी हैं, लेकिन जितने और पढ़ गए हैं, विद्वान बन गए हैं, वो अपने को बहुत कुछ समझने लगते हैं। ठीक है, ये इंचार्ज हैं, सब वहाँ के सुपीरियर हैं, लेकिन ये लोग अपने को कम नहीं समझते हैं। तो सक्सेसफुल होने की राह पर जब हम चलते हैं तो कई लोग ऐसे मिलते हैं जो हमसे ज़्यादा होशियार होते हैं और वो हमको आगे बढ़ने से रोक सकते हैं, गिरा सकते हैं। मेंटर हमारे साथ होते हैं तो बचा कर हमको आगे निकाल ले जाते हैं। ये खास बात है। मेंटर को सारे गुर पता होते हैं, किस तरह बच के निकलना है। बच के निकल जाए इस बस्ती से, करता मोहब्बत कोई नहीं, सबका है तेरी जेब से नाता, पैसे से, मान सम्मान से, पद से तेरी ज़रूरत कोई नहीं, तुमको कोई नहीं चाहता, सब चीज़ें चाहते हैं। तो तुम, तुम्हें ज्ञान जो हुआ है धान कूटते कूटते यहाँ रहकर, यहाँ के वाइब्रेशंस, यहाँ के ऑरा में, और जो भी तुम थोड़ा बहुत सुनते थे लोगों से, इधर उधर आते जाते लोगों से जो तुम सुनते थे, तुमने समझ लिया बात को, तुम्हारी विचारधारा सब शांत हो चुकी कब की, तुम्हारे विचार बहुत आए, जैसा कि मुझे पता है आते हैं, वो सब शांत हो गए और तुम इस समय स्थिर हो, बिल्कुल आत्मा में स्थित हो।
तो मैं समझ रहा हूँ इस बात को, और मुझे पता है कि तुम जहाँ भी जाओगे, यहाँ भी रहोगे तो लोग तुम्हारे पास ज्ञान लेने आएँगे। जब कोई फूल खिलता है तो तितलियाँ आ ही जाती हैं, उसकी महक चारों तरफ फैलने लगती है। ये लोग सहन नहीं कर पाएँगे, इसलिए तुम यहाँ से चले जाओ तो ठीक रहेगा। वो लड़का पूछता है, महाराज जी अभी मुझे नहीं लगता कि मैं इतना परिपक्व हो गया हूँ कि मैं यहाँ से जाने के बाद स्थिर रह पाऊँ। क्या ऐसा हो सकता है कि जैसे मैं आज तक चुप हूँ और ये सेवा कर रहा हूँ, आगे भी करता रहूँ, किसी से कुछ न बोलूँ? जैसा होगा आगे देखेंगे। मैं तो यही चाहूँगा कि आपका जीवन अभी और लंबा हो, आप रहें और मैं यहीं आपके सानिध्य में रह करके अब ज्ञान में आगे बढ़ूं, अपने में स्थिरता लाऊं। जो बात मैंने कह दी है और आपको सही लगी है उसमें मैं पूरी तरह स्थित हो जाऊं। सक्सेस का कोई मापदंड इस तरह नहीं है कि यहाँ पहुँच गए आप और सक्सेसफुल हो गए, अभी और आगे जाना है, अभी और आगे जाना है। जो लोग सक्सेसफुल हैं वो जानते हैं, मेरी बात को समझ पाएंगे। अक्सर लोगों ने सोचा होता है हम वहाँ तक पहुँच जाए ना तो हम सक्सेसफुल हो गए, इतना रुपया कमा लेना तो सक्सेसफुल हो गए। मैंने इस चीज़ को अनुभव किया है जीवन में एक बार। ऐसा नहीं होता जो सोचते हैं लोग। हमेशा हमारा मन और आगे और आगे और आगे जाना चाहता है। तो सक्सेस की जो परिभाषा है, इट्स अ प्रोग्रेसिव रियलाइजेशन, लगातार लगे रहना और आगे बढ़ते जाना ऑफ अ वर्दी गोल। जो गोल हायर और हायर और हायर होता चला जाता है, आदमी कभी जीवन के आखिर तक ये नहीं कह सकता कि मैं पूरी तरह सक्सेसफुल हूँ। कहेगा मैं सक्सेसफुल रहा जीवन में, लेकिन मैं अभी और कुछ कर सकता था। ये उसके आगे के वाक्य दिखाएंगे कि अभी उसको पूर्णता प्राप्त नहीं हुई। पूर्णता सिर्फ परमात्मा में है। ये जो शिष्य है एक तरह से पूर्णता को प्राप्त है, लेकिन अभी उसमें वो और स्थिरता चाहता है, इसलिए उसने कहा ऐसा कि मैं अभी और आश्रम में रहकर सेवा करना चाहता हूँ। गुरुजी ने कहा फिर तो तुम जब तक चाहो रह सकते हो, क्योंकि जब तुम बोलोगे कुछ नहीं और यहाँ के महंत नहीं होगे, यहाँ के इंचार्ज नहीं होगे, यहाँ के मास्टर नहीं होगे, तो तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा, तुम्हें वही सब गंवार समझेंगे और तुम्हारा नाम मैं वहाँ पर बोर्ड से मिटा आया हूँ। अगर अभी किस, किस कुछ लोगों ने पढ़ भी लिया होगा, किसी को नहीं मालूम किसने वो क्या लिखा है।
और जब तुम कभी बाद में मेरा शरीर जब पूरा हो जाए, शांत हो जाए, तुम जहाँ चाहो चले जाना और तुम्हें दुनिया फिर स्वीकार करेगी। तो जब तक गुरुजी का शरीर रहा, वो उस आश्रम में रहा, गुरुजी उसको बुला लिया करते, ज्ञान चर्चा करते, किसी को इस बात का पता नहीं था, क्योंकि गुरुजी एकांत मेंटेन करते थे, जब तक वो आज्ञा नहीं करते थे कोई उनके पास आ नहीं सकता था। तो इसलिए वो अपना चर्चा करते रहे और ये लड़का स्थिरता को प्राप्त होता चला गया। और बाद में कौन बना, क्या बना, इसकी चर्चा हम नहीं करेंगे, क्योंकि संतों के बारे में वो जो छुपे रहना चाहते हैं उनके बारे में बताना ठीक नहीं होता। तो ये हमारी स्टोरी बहुत पर्पसफुल है, इसका कंसेप्ट समझने लायक है कि जीवन में कभी भी पूर्णता नहीं आती। मनुष्य को आगे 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 आप जब से चले हैं, बढ़ रहे हैं, सक्सेस एक वो होती है, जैसे कई बार बात चलती है, एक तो वो सक्सेस होती है कि हमने ये टारगेट अचीव कर लिया, यस I am successful, ये तो सक्सेस मिलती रहती है, लेकिन ये पूर्णता वाली नहीं होती। अब अगला टारगेट, अब अगला, अब अगला। रिटायरमेंट की एज तक टारगेट मिलते रहते हैं और रिटायर होने के बाद में उसको लगता है अरे अभी तो बहुत काम रह गया, अभी तो मैं बहुत कुछ कर सकता था। ज्ञान में सक्सेस मिलती है जो लोग पूरी बात को ठीक से समझ लेते हैं, लेकिन वो कभी नहीं कहते कि मैं सक्सेसफुल हूँ, मैंने पा लिया है, मैंने जान लिया है। जैसे अभी आपने दृष्टांत में देखा, और लड़के तो लालायित थे कि हमको सुपीरियर पद प्राप्त हो जाए, मास्टर बन जाए, पर उसने कहा कि मुझे नहीं बनना मास्टर, मैं तो अभी और स्थिरता चाहता हूँ। इसका मतलब अभी मुझे और आगे जाना है, मैं यहाँ तक आया हूँ रुकने के लिए नहीं, और आगे जाने के लिए। गुरु भगवान के प्रेम के अनंत शुक्राने।